हेलो गाइस, LearnifyIQ के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अविनाश प्रताप सिंह और हम इस सीरीज़ में environment पढ़ रहे हैं। हमने लास्ट लेक्चर में चैप्टर टेन का पहला पार्ट देखा था। This is going to be the second part of chapter ten. तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम देख रहे हैं कौन कौन से ऐसी पॉलिसीज़ हैं या लॉ हैं जो CITES को इंडिया में कवर करते हैं। CITES हमारा किस बारे में बात करता था? ट्रेड के बारे में, राइट। तो अब ट्रेड कैसे रेगुलेट होता है इंडिया में, ये सारे लॉज हैं। Wildlife protection act 1972, foreign trade development regulation act 1992, foreign trade policy of government of India और कस्टम्स एक्ट, है ना। तो इन चारों एक्ट्स के जो प्रोविजंस हैं उसमें जो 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 बातें लिखी हुई हैं उन्हीं सबसे लॉज बनते हैं हमारे, और उसी के बेसिस पे हमारा इंडिया में ट्रेड होता है इन इन WILDLIFE और प्लांट्स। तो एक एक करके देख लेते हैं इनको थोड़ी थोड़ी डिटेल में। सो पहला है हमारा WILDLIFE PROTECTION ACT। ये कब आया था? 1972 में, है ना। तो जो ओरिजिनल एक्ट था इसमें छः शेड्यूल थे, तो हर शेड्यूल में अलग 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 डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन था, राइट। तो इसको एक बार देख लेते हैं पहले क्या था। अब ये अमेंडमेंट हो चुकी है इसमें, अब शेड्यूल छः से चार कर दिए गए हैं। तो इसको पहले हम छः देख लेते हैं कि पहले कौन कौन से छः थे। तो पहला जो शेड्यूल वन था उसमें हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन मिलती थी स्पीसीज़ को, इसमें एंडेंजर्ड स्पीसीज मोस्टली सारी होती थी और इनका जो ट्रेड है वो प्रोहिबिटेड रहता था थ्रू आउट इंडिया। देन इसके बाद जो और कई शेड्यूल थे, जैसे शेड्यूल टू जिसको बोलते थे स्पेशल प्रोटेक्शन, शेड्यूल थ्री को बोलते थे बिग गेम और शेड्यूल फोर को बोलते थे स्मॉल गेम। तो इसमें बेसिकली हो क्या रहा है कि यहाँ से प्रोटेक्शन इधर घटती थी, मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन में ज़्यादा होती थी, फिर यहाँ कम रेगुलेशन है, फिर और कम होता जा रहा है, है ना। तो इनका इन शेड्यूल्स का भी जो ट्रेड है वो भी रेगुलेटेड था, मतलब लाइसेंसिंग के थ्रू ही होता था। फिर जो शेड्यूल फाइव था उसमें वर्मिन स्पीसीज लिस्टेड होती थी। ये वर्मिन स्पीसीज ऐसी स्पीसीज होती है जिनको मारा जा सकता है विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। तो ये वर्मिन स्पीसीज कब कोई गवर्नमेंट घोषित करती है उस कंडीशन में, सपोज करिए कि किसी एरिया में बंदर की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, मंकी की, और ये इतने ज़्यादा नंबर में हो गए हैं कि अब आम जो लोग हैं उस एरिया के, वहाँ उनका जीना हराम हो गया है, उनकी फसल खा लेते हैं ये, उनके घरों में घुस जाते हैं, उनका खाना छुड़ा लेते हैं, है ना। तो ऐसे स्पेशल केसेस में जो वहाँ की लोकल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है वो कह सकती है कि इस एरिया में मंकी स्पीसीज वर्मिन में हम डाल रहे हैं। उसका मतलब ये हो जाता है कि जैसे ही किसी स्पीसीज को वर्मिन कैटेगरी में डाल दिया गया, जो शेड्यूल फाइव था हमारा, उस केस में इनको मारना अलाउड हो जाता है, है ना। और ये भी बहुत रिस्ट्रिक्टेड सेंस में होता है, कहीं कहीं जब पॉपुलेशन बढ़ जाती है, या मान लीजिए कोई पिग्स के केस में हम देख लेते हैं, पिग्स में मान लीजिए कोई बीमारी फैल गई है, है ना, उस केस में भी गवर्नमेंट ऐसे नियम ला सकती है। तो केस बाई केस डिफर करता है ये, और एरिया बाई एरिया भी डिफर करेगा। फिर इसके बाद जो शेड्यूल सिक्स था हमारा, वो किस बारे में बात करता था? प्लांट्स के बारे में।
तो ये ऐसे प्लांट शेड्यूल सिक्स में रहेंगे जिनका ट्रेड और कल्टीवेशन प्रोहिबिटेड होता था, मतलब ना आप इनको कल्टीवेट कर सकते हैं ना इनका ट्रेड कर सकते हैं। इसमें एग्जाम्पल कैसे है देख लेते हैं नीचे, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है pitcher plant, slipper orchid, कुथ, रेड वांडा, ब्लू वांडा, है ना। तो ये मान लो एंडेंजर्ड प्लांट होंगे, या तो कोई और रीजंस भी हो सकता है। सपोज करिए कोई, अ, ऐसा प्लांट है जिससे बहुत टॉक्सिक पॉइजन बनाया जा सकता है, तो उसको गवर्नमेंट शेड्यूल सिक्स में डाल सकती थी। Similar is the case with कि किसी की अगर पॉपुलेशन बहुत कम है किसी प्लांट की तो उसको, उसको भी शेड्यूल सिक्स में डाला जा सकता था। अगर कोई प्लांट शेड्यूल सिक्स में आ गया तो उसका मतलब सिंपली यही है कि ना अब इसका कोई ट्रेड कर पाएगा और ना ही इसको कोई कल्टीवेट कर पाएगा अपने घरों में, क्योंकि वो एक क्राइम बन जाता है। देख सकते हैं आप पहले किस तरीके के छः डिफरेंट डिफरेंट शेड्यूल्स थे हमारे। तो यहाँ पे देख सकते हैं trade in scheduled animal, schedule one और part two of schedule two are prohibited. तो ये जो शेड्यूल थे ना, इसमें भी पार्ट वन पार्ट टू थे, तो बड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम था पहले कि अलग अलग डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन के तौर पे। फिर इसी जो हमारा एक्ट है इसी के प्रोविजंस के अंदर जो हमारा आइवोरी होता है, हाँ, मैंने बताया था हाथी के जो दांत होते हैं उस पर जो ये लोग आर्ट बनाते हैं या फिर ऐसे ही सेल करते हैं, उसका भी ट्रेड बैन था, है ना। फिर 1986 में India banned the domestic sales of ivory. Year important नहीं है बट ये इंपॉर्टेंट है कि हाँ हम हमारे इंडिया में अफ्रीकन आइवोरी हो चाहे कोई और आइवोरी हो वो बैंड है। फिर इसमें अमेंडमेंट हुए थे एक्ट में 2006 में, एन टी सी ए जिसमें बनाया गया था, wildlife crime control bureau बनाया गया था। तो अब ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है कि जो एन टी सी ए है हमारा टाइगर वाला और wildlife crime control bureau, ये दोनों किस प्रोविजंस के अंदर आए हैं, wildlife protection act 1972। हालांकि जो PMF IAS की बुक है इसमें रिसेंट जो 2022 में अभी अमेंडमेंट हुई जिसमें शेड्यूल 6 से 4 कर दिए गए हैं, उसका मेंशन नहीं है, लेकिन आप लोग एक पेंसिल से साइड में लिख लीजिए क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये ओल्ड है। इस बेसिस में आप क्वेश्चन करेंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो अब नए कौन से 4 शेड्यूल है वो देख लेते हैं हम। तो ये देख सकते हैं wildlife protection amendment act 2022 में आया था ये। तो जो पहले 6 थे उसको 4 कर दिया गया है। तो बेसिकली शेड्यूल 1 में ऐसे एनिमल्स होंगे जो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन होगा जिनके पास। फिर शेड्यूल 2 में एनिमल ऐसे होंगे जिसके पास उससे कम थोड़ी डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन होगा। शेड्यूल 3 यहाँ पे कर दिया गया है प्रोटेक्टेड प्लांट स्पीसीज के लिए, है ना। और शेड्यूल 4 स्पेसिफिकली बनाया गया है CITES के अंदर जितने हमारे प्लांट और एनिमल स्पीसीज आएंगे ना, वो हमारे किसमें जाएंगे, शेड्यूल में। तो आपको याद रखना है schedule 3 is related to plants, schedule 1 और 2 में एनिमल स्पीसीज हैं with varying degree of protection, और schedule 4 specifically deals with CITES. CITES में जो भी लिस्ट की जाएंगी प्लांट्स और एनिमल की स्पीसीज वो शेड्यूल 4 में जाएंगी। तो अब ये नया क्लासिफिकेशन है, बुक में अपडेटेड नहीं है, आपको अपडेट करना है, साइड में लिख लीजिए बुक में पेंसिल से, और जो लास्ट पैराग्राफ है उसमें क्रॉस कर दीजिए ताकि कंफ्यूजन ना हो। जो बुक में हमारा दिया हुआ है छः शेड्यूल के बारे में, छः, छः शेड्यूल अब चेंज होके 4 शेड्यूल हो गए हैं। अब हम आगे चलते हैं, इसके बाद कुछ और एक्ट देख लेते हैं जिससे ट्रेड हमारा फॉरेन ट्रेड जो है वो रेगुलेट होता है। जैसे है foreign trade development regulation act 1992, इसमें भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोविजंस बना सकती है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए जिसमें WILDLIFE स्पेसिमन हो, है ना। कि डिटेल जाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको नाम याद रखना है कि foreign trade development regulation act 1992। उसमें भी ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक्ट का जाने, बट मेजर मेजर जो है जैसे WILDLIFE PROTECTION ACT हो गया, है ना, और कौन-कौन सी पॉलिसीज़ हैं, इस तरीके का बस नाम बस मेंशन अगर मेंस में हम कर पाएँ, याद रहे तो, तो अच्छा लगेगा। It can fetch extra marks in mains. फिर इसके बाद है फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी से भी रेगुले-, रेगुलेट होता है ट्रेड हमारा। फिर इसके बाद है export import policy, EXIM policy जिसे हम बोलते हैं। तो ये सब आप पढ़ सकते हैं, ये सब हालांकि इन्फॉर्मेशन इसकी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बार रीडिंग ज़रूर कर लीजिएगा। बाकी जब आपको मेंस में आंसर राइटिंग लिखनी है तो बस इनके एक्ट्स के नाम लिख पाएंगे, वही बहुत बहुत सफिशिएंट है, है ना, कि फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है हमारे पास, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, फिर उसके बाद कॉमा करके एग्जिम पॉलिसी, है ना। तो मेंस के आंसर में हम सिर्फ मेन मेन हेडिंग्स देंगे। अब हम आगे चलते हैं। तो अब हमने ये तो देख लिया एक्ट बने हैं, लेकिन इसका एनफोर्समेंट कराता कौन है? मतलब कानून बन जाने से वो अपने से फॉलो होगा ये तो सुनिश्चित नहीं होता है। कोई तो एक अथॉरिटी होगी जो उसको एनफोर्स कराएगी, है ना, जो अरेस्ट करेगी, जो पकड़ेगी, जो रिपोर्ट करेगी। जैसे अब देश में हमारे अलग-अलग कानून है, लेकिन उसको एनफोर्स तो पुलिस कराती है, राइट, कि कुछ होता है तो law and law and order maintain करती है जाके। तो ट्रेड के रिस्पेक्ट में कौन काम कर रहा है ये? WILDLIFE CRIME CONTROL BUREAU। तो अभी हमने देखा था ये बना किससे था, it was formed under the provision of WILDLIFE PROTECTION ACT, right. और दूसरा इसके अलावा क्या बना है, एन टी सी ए, है ना। तो इसको मैंने बोला था याद रखना है आपको, क्योंकि जब क्वेश्चन आएंगे ना WILDLIFE CRIME CONTROL BUREAU, तो उस बेसिस पे यही पूछ लेते हैं। WILDLIFE PROTECTION ACT को मान लो कोई और एक्ट से चेंज कर देंगे, तो उस केस में आपको याद रखना है कि दो मेजर एक्ट आते हैं Wildlife Protection Act से, दो मेजर संस्थाएँ आती हैं। तो CITES रिलेटेड हमारे जो एनफोर्समेंट है उसको भी कौन देखती है, यही एजेंसी देखती है, है ना। It is a statutory body under the Ministry of Environment Forest and Climate Change. पांच रीजनल ऑफिस कहाँ कहाँ है इसके? दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, जबलपुर। तो फाइव बॉर्डर यूनिट्स कौन कौन सी हैं इसकी? रमनाथपुरम, गोरखपुर हो गया, मोतीहारी हो गया, नाथुला हो गया और मोरे हो गया। तो ये बॉर्डर्स पे भी इनकी यूनिट्स एग्जिस्ट करती हैं। फिर काम क्या क्या है Wildlife Crime Control Bureau के? To collect and collate intelligence related to organised wildlife crime, disseminate the same to state and other enforcement agencies. तो इंटेलिजेंस का काम भी कलेक्ट यही करती है कि कहाँ पे कोई गैंग बना के बैठा हुआ है, कौन किस तारीख को ट्रेड करेगा, है ना। इंटेलिजेंस जैसे पुलिस कलेक्ट करती है अपने मुखबिर बिठा बिठा के, सेम वैसा काम इनका भी है कि इंटेलिजेंस कलेक्ट करेंगे Wildlife क्राइम के बारे में, उसके बारे में इंफॉर्मेशन अलग स्टेट्स को भी देंगे। सपोज करिए बिहार में कुछ होने वाला है, है ना, तो उसको वो बिहार गवर्नमेंट को बताएंगे कि यहाँ से ऐसे ये क्राइम होने वाला है। फिर इसके बाद to establish centralise wildlife crime data bank. जो Wildlife क्राइम्स हुए हैं उनका डेटा बैंक, उनके रिकॉर्ड रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इसके पास है। To coordinate actions by various agencies in connection to enforcement of the provision of the act, है ना। तो Wildlife Protection Act में भी जो प्रोविजंस हैं उसको एनफोर्स कराने के लिए भी ये कोऑर्डिनेट कर सकती है अदर एजेंसीज के साथ। To assist in international organisation foreign authorities to facilitate wildlife crime control. तो जो CITES जैसे हमने देखा उसका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी के पास है। फिर capacity building for wildlife crime enforcement agencies, फिर assisting state government to ensure success in prosecution related to wildlife crimes, और advise the government of India in issues related to wildlife crimes. ये कस्टम अथॉरिटीज़ को भी असिस्ट करती है in in inspection of consignment of flora and fauna. तो बहुत डाइवर्स काम है, मतलब Wildlife क्राइम से रिलेटेड ऑलमोस्ट सारे काम ही कर रही है। लोगों पहले गवर्नमेंट को ही समझा रही है कैसे क्राइम करने वालों को पकड़ना है। एक बार जब वो लोग पकड़ जा रहे हैं तो गवर्नमेंट को हेल्प भी कर रही है कि इनका प्रोसिक्यूशन हो सके। फिर एडवाइस भी दे रही है कि Wildlife क्राइम्स आगे ना हो, उसके लिए कौन सी पॉलिसीज़ बनाई जाए। तो सारे बहुत डिफरेंस डिफरेंट डिफरेंट या डाइवर्स फील्ड कह सकते हैं हम इसकी काम करने की है with regard to wildlife trade. फिर इसके बाद जो हमारा Wildlife Crime Control Bureau का ऑपरेशन है क्लीन आर्ट, उसके बारे में पढ़ लेते हैं। सो बेसिकली कुछ साल पहले तक हो क्या रहा था, जो हमारे ये ने, नेवले होते हैं ना, मैंगोज जिसे हम बोलते हैं, इनको मार दिया जाता था इनके बालों के लिए, है ना। इनके बाल निकाल के फिर क्या ऐसे ब्रश बनाए जाते थे, है ना, क्योंकि बाल इनके बहुत सॉफ्ट होते हैं और ये ब्रश जो पेंटिंग में काम आते हैं या फिर और भी चीज़ों में काम आते हैं, इनको मार के बनाया जाता था। या फिर इनके जो ब्रश बनते थे वो एक्सपेंसिव होते थे नॉर्मल ब्रश से, है ना। तो इसीलिए Wildlife crime control bureau ने क्लीन आर्ट ऑपरेशन चलाया था। इसके अंदर इन्होंने जगह जगह पर रेड मारी और जगह जगह पे जो ऑपरेशंस चल रहे थे स्मगलिंग मंगूज हेयर के, उसको तोड़ा इसमें। तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में चला था ये ऑपरेशन। अब ये ऑपरेशन शुरू कैसे हुआ होगा? ऑब्वियसली जो हमने देखा था इसका जो काम है इंटेलिजेंस गैदरिंग का, तो पहले इंटेलिजेंस गैदर की गई होगी कि पूरा नेक्सस चल रहा है ऑल ओवर द इंडिया, और उसी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे जगह जगह पे फिर रेड्स डाली गई, क्रैक डाउन किया गया पूरा जो नेटवर्क था उस पर। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आप देख सकते हैं जो डेढ़ सौ ग्राम, डेढ़ सौ किलोग्राम जो हमारा मैंगोज का हेयर निकलता है उसके लिए एटलीस्ट छः हज़ार नेवले मरेंगे तब निकलेगा। तो तो बहुत ही थ्रेटनिंग है ये नेवलों के लिए, है ना। जो हमारी मैंगोज स्पीसीज हैं वो शेड्यूल टू आती थी Wildlife Protection Act के। अब PMF IAS के बुक में दिक्कत यही है इस समय कि ये वाली इन्फॉर्मेशन अपडेटेड नहीं है, तो आप किस शेड्यूल में है we do not know that, है ना। हालांकि मैं इसको बता देता हूँ आपको कि जो मंगूज हैं हमारे, ये अभी जो हमारी नई लिस्ट है उसमें शेड्यूल वन में आते हैं। इंटरनेट में भी आप जब कोई स्पीसीज़ के बारे में ढूंढने जाएंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ओल्ड मिलेगी आपको, बहुत सारी साइट्स ने अपडेट इसको नहीं किया है इन्फॉर्मेशन, इसलिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि आप स्पीसीज़ कौन सी शेड्यूल में आती हैं। इसके लिए एक पीडीएफ अवेलेबल है, मैं उसकी कॉपी डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा, तो आप लोग उस पीडीएफ को रख लीजिए और जितनी बार बुक में ऐसे शेड्यूल मेंशन होके आए उसको एक बार आप पीडीएफ में उस स्पीसीज़ को सर्च कर लें, है ना, और अपनी बुक में अपडेट कर लें, क्योंकि और कहीं आपको अपडेटेड इन्फॉर्मेशन अभी नहीं मिलेगी। मोस्टली साइट जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रही है, इवन आप गूगल भी करेंगे तो इस समय गलत ही इन्फॉर्मेशन आ रही है, क्योंकि पुरानी इन्फॉर्मेशन से वो मिक्स कर देता है। या तो आप न्यूज़ देखें जो अपडेटेड हो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के बियॉन्ड, है ना, ऐसा कोई आर्टिकल हो, और उसमें भी ध्यान से पढ़ें कि आर्टिकल जो इन्फॉर्मेशन ले रहा है वो पुराना तो नहीं ले रहा है, नया ले रहा है कि नहीं। हालांकि पीडीएफ से देखना आपके लिए बेस्ट होगा क्योंकि ये अमेंडमेंट की ही पीडीएफ है। तो ऐसे ऐसे जहाँ जहाँ पे शेड्यूल मेंशन मिलेंगे एक बार इसको अपडेट कर लीजिएगा, पेंसिल से लिख लीजिए, जैसे शेड्यूल वन लिखा यहाँ पे लिख लीजिए, शेड्यूल वन न्यू वाले अमेंडेड वाले में लिखना है, है ना। फिर CITES के अपेंडिक्स वन में भी है ये, तो इसके इसके ऊपर कंप्लीट बैन लगता है। अब इसके बाद एक दूसरी कैंपेन थी हमारी जो wildlife crime control bureau की, वो क्या थी, not all animals migrate by choice.
तो ये किसके साथ इन्होंने मिलके लॉन्च की थी? यूएन ENVIRONMENT के साथ, to raise awareness on illegal wildlife trade. तो इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे यूएन ENVIRONMENT है, ये काम कर रही है ताकि जो WILDLIFE प्रोडक्ट्स के डिमांड है उसमें रिडक्शन आए। तो इसीलिए ऐसी कैंपेन लॉन्च की गई थी wildlife crime control bureau के द्वारा इनके साथ मिलके, ताकि लोगों में अवेयरनेस फैले कि भाई ये सब गलत है, इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए, इन सब मिथ्स में या बिलीफ्स में। बहुत बार रीज़न होता है WILDLIFE के ट्रेड का कि उसके पीछे कोई मिथ एसोसिएटेड है कि ये सांप खा लो इसमें शक्ति है, या ये, ये फल खा लो इसमें शक्ति है, है ना। हमारे इंडिया में तो सांप वाप का नहीं होता है ऐसा ज़्यादा, हमारे यहाँ तो जो जड़ी बूटियाँ हैं उसमें ही ज़्यादा फोकस है। चाइना वगैरह में आप जाएंगे तो वहाँ पे जानवर के ऊपर बहुत सारे सुपरस्टिशियस बिलीफ एग्जिस्ट करते हैं। जो चा-, जो चाइनीज़ की ट्रेडिशनल मेडिसिन है, ट्रेडिशनल वाली मेडिसिन, इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है कच्चे जानवर, फ्रेश ब्लड और बहुत सारी चीज़ें। तो इसीलिए चाइना और जो हमारे साउथ ईस्ट एशिया है, इन कंट्रीज़ में जानवरों की एक्सक्लूसिव चीज़ों की डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। तो जो हमारा फेज़ वन हुआ था इस कैंपेन का, उसमें कौन-कौन से जानवरों को फीचर किया गया था? टाइगर को, पेंगोलिन को, स्टार टॉर्टोइज को और टोके गेको को। फेज़ टू में भी होगा, और भी जो अलग स्पीसीज़ हैं उसको फेज़ टू में मेंशन किया जाएगा। अब हम आगे चलते हैं। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है convention on migratory species. So इसका पूरा फुल फॉर्म क्या है? Convention on conservation of migratory species of wild animal, है ना। तो ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जो कब साइन की गई थी? 1979 में, बॉन जर्मनी में। और ये कब एग्जिस्टेंस में आई? 1983 में। तो क्योंकि बॉन जर्मनी में साइन की गई थी, इसको बॉन कन्वेंशन भी इसीलिए कहते हैं, या फिर ग्लोबल WILDLIFE कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं। तो अलग-अलग नामों से जाना जाता है, C M S, Bonn convention, global wildlife conference. तो आपको याद रखना है कि ये तीनों वर्ड्स एसोसिएटेड हैं आपस में। और इसके बारे में खास क्या, बात क्या है कि it is the only global and U N based inter governmental organisation established exclusively for conservation of terrestrial and aquatic and aviation migratory species throughout their range, है ना। तो एक बड़े स्केल पे ये इकलौती ऐसी ट्रीटी एग्जिस्ट करती है हमारे पास, जो कि जो हमारी माइग्रेटरी स्पीसीज़ है, जो उड़ने वाली माइग्रेटरी स्पीसीज़ है, या फिर जो टेरेस्ट्रियल है, या फिर जो पानी में माइग्रेट करती है, तो एक ब्रॉड स्केल पे उनके CONSERVATION की ये बात करती है। आपको पता होगा कि जो इंडिया में माइग्रेटरी बर्ड्स आती हैं, है ना, जब रशिया वगैरह में ठंडी बहुत हो जाती है विंटर्स में, तो यहाँ से पूरे जो नॉर्दर्न एरिया है यहाँ से बर्ड्स उड़ उड़ के जो नीचे का एरिया है, जैसे इंडिया हो गया और साउथ ईस्ट एशिया हो गया, तो ये पूरा माइग्रेट करके यहाँ विंटर में रहती हैं, फिर वापस वो चली जाती हैं। तो ये माइग्रेटरी हो गई। अब जैसे सुंदरबन डेल्टा का आपने नाम सुना होगा, वहाँ टाइगर्स बहुत सारे रहते हैं, है ना, बंगाल टाइगर जिसे हम बोलते हैं। तो ये सो वन थर्ड हमारे पास है सुंदरबन का एरिया, और टू थर्ड किसके पास है? बांग्लादेश के पास।
तो इस केस में होता क्या है, टाइगर इंडिया से ऐसे बांग्लादेश जाता रहता है, फिर बांग्लादेश से इंडिया आता रहता है। तो जब सीएमएस में उसके CONSERVATION की बात होगी बंगाल टाइगर की, तो इंडिया और बांग्लादेश, इंडिया और बांग्लादेश दोनों उसमें आ जाएंगे ऑटोमेटिकली। ऐसे बात नहीं होगी कि सिर्फ इंडिया, इंडिया में CONSERVATION करना है। टाइगर कहाँ कहाँ मूव कर रहा है उसका पूरा जो रेंज होता है, जिसे हम बोलते हैं रेंज, मतलब वो कहाँ तक जाता है और वापस आता है, इसको हम इस एरिया का क्या बोलते हैं, रेंज। तो उस जानवर की रेंज की प्रोटेक्शन की बात की जाती है। सिमिलरली जो ये बर्ड्स होंगे इसकी रेंज क्या होगी, रशिया से लेकर पूरी इंडिया तक, है ना। तो जब CONSERVATION की इनकी बात होगी तो यहाँ पूरे इसकी बात होगी कि इन एरियाज़ में दिक्कत क्या है, कैसे हम कम कर सकते हैं। तो इसी तरीके से एक लार्ज जो इंटरनेशनल लेवल पे एक लौती ऐसी ट्रीटी ये एग्जिस्ट करती है, है ना। Similar is the case with aquatic जो जानवर हैं हमारे या फिशेज़ हैं उनके साथ भी, कि बहुत सारी फिशेज़ हैं जो माइग्रेट करती हैं, टर्टल्स हैं हमारे, है ना, ये माइग्रेट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह। आपने सुना होगा अरीवाड़ा एक बहुत फेमस टर्म है। अरीवाड़ा क्या, किसको हम बोलते हैं, जो ऑलिव रिडली टर्टल होते हैं हमारे, वो एनुअली जब आते हैं अपने एग को देने, तो इंडिया में बहुत सारे आते हैं ना, गहिरमाथा बीच हो गया जो हमारी है ईस्टर्न कोस्ट में, तो सपोज करिए ये इंडिया है, तो इस, इस कोस्ट में आते हैं बेसिकली बहुत सारे ऑलिव रिडली टर्टल। तो अरीबादा क्या होता है बेसिकली, ये बेसिकली एनुअल माइग्रेशन है ना, जो टर्टल्स हैं हमारे उनका, उनको यहाँ पे आना है एग देने। अब जब हम इनके प्रोटेक्शन की बात करेंगे तो हम ये थोड़ी बोलेंगे कि बस ये समुद्रों में रह रहे हैं तो इसका, इस एरिया को प्रोटेक्ट करो या फिर पॉल्यूशन फ्री रखो। हम ये भी बोलेंगे जो बीचेस है जहाँ पे ये एग देने आ रहे हैं इंडिया की, उसको भी ऐसा बनाया जाए कि वो प्रोटेक्शन है। इसमें मैंने कौन सी फेमस बीच बताई जो फेमस है, गहिरमाथा, फिर राशि कुल्या करके भी है, ये पूरे उड़ीसा और ऐसे ईस्टर्न कोस्ट में फैली हुई हैं अलग अलग, और भी हैं तीन चार फेमस फेमस नाम है, बट आपको ऐसे इन जनरल याद रखना है कि माइग्रेशन होता है स्पीसीज़ का, और ये जो टर्टल है इसकी ये पूरी रेंज कहलाएगी, और कहीं भी अगर जाता होगा माइग्रेट करके तो ये पूरा एरिया उसके रेंज में आ जाएगा। जब we are talking about saving these species तो हम पूरा इनको क्या बोलते हैं कि हम पूरे इसके CONSERVATION की बात कर रहे हैं, इसके पूरे रेंज के CONSERVATION की बात कर रहे हैं। और कंफ्यूज नहीं करना है इसको किससे। बहुत बार क्या होता है कि हम माइग्रेटरी बर्ड्स के बारे में तो बहुत सुनते रहते हैं, इसीलिए हम जब CONVENTION ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज सुनते हैं तो हमें लगता है कि माइग्रेटरी बर्ड्स की बस इसमें बात हो रही होगी, लेकिन ये सबकी बात करता है। बर्ड्स हैं, टेरेस्ट्रियल हैं, एक्वेटिक जानवर हैं, कोई भी है जो जो माइग्रेशन कर रहे हैं थ्रू आउट नेशनल बॉर्डर्स या इंटरनेशनल बॉर्डर्स, तो उनके जो CONSERVATION की बात करती है यही ट्रीटी है। फिर इसमें भी अपेंडिक्स 1 और अपेंडिक्स 2 स्पीसीज हैं। जैसे अपेंडिक्स 1 में ऐसी स्पीसीज हैं, अब जब अपेंडिक्स 1 की इसमें बात हो रही है जो स्पीसीज है उसमें इस माइग्रेटरी नेचर वाली स्पीसीज होंगी, राइट, जो माइग्रेट करती हैं एक जगह से दूसरी जगह। ऐसी सारी migratory species which are threatened with extinction, उसको किसमें डाला गया है, अपेंडिक्स 1 में। थ्रेटेंड विथ एक्सटिंक्शन मतलब जिनको एक्सटिंक्शन होने का रिस्क है, मतलब उनके ख़त्म हो जाने का। और जो सीएमएस की जो पार्टीज़ हैं, जिन कंट्रीज़ ने सीएमएस साइन किया हुआ है, उनको कोशिश करनी चाहिए to strictly protect these animals जो अपेंडिक्स वन में है। सिमिलरली अपेंडिक्स टू में ऐसे जानवर है या ऐसे माइग्रेटरी स्पीसीज है जिनकी पॉपुलेशन में बहुत अच्छा फ़र्क आएगा फ्रॉम इंटरनेशनल कोऑपरेशन, है ना, सिग्निफिकेंटली बेनिफिट होगा उनको। तो अब हम आगे चलते हैं। अब जैसे हमने देखा था कॉप होती है हर हर ट्रीटी की अलग अलग, तो इसमें भी कॉप होती हैं कुछ कुछ फेमस फेमस, तो देख लेते हैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट। जो तो जो हमारी जो थर्टीन कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ थी सी एम एस की, तो कॉप थर्टीन हमारी कहाँ हुई थी? गांधी नगर गुजरात में। और तीन साल के लिए इंडिया क्या है हमारा प्रेसिडेंट है इसी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ का। इसके बाद कौन बनेगा? उज़्बेकिस्तान। तो अभी कौन है? उज़्बेकिस्तान है। तो ये 2023 में होने वाला था कॉप फोर्टीन, लेकिन हुआ नहीं, फिर ये अभी हुआ है फरवरी 2024 में, है ना, समरकंद उज़्बेकिस्तान में। हालांकि हमको इंडिया वाले से ज़्यादा कंसर्न है क्योंकि ये हमारे यहाँ हुआ था और हम इसके प्रेसिडेंट भी थे। तो टेन न्यू स्पीसीज ऐड की गई थी सी एम एस के अलग अलग जो अपेंडिक्स हैं उसमें, जिनमें से सात हमारी किसमें थी? अपेंडिक्स वन में थी। फिर इंडिया से कौन स्पीसीज थी जो अपेंडिक्स वन में ऐड की गई थी? Asian elephant, great Indian bustard, Bengal florican, little bustard, है ना। तो ये जो सात स्पीसीज ऐड की गई थी उसमें से ये चार हमारी इंडिया की थी। तो फिर कॉप थर्टीन में गांधीनगर डिक्लेरेशन अडॉप्ट किया गया था। इसमें इट टॉक्स अबाउट या फिर it calls for ecological connectivity for migratory species to be integrated in the post twenty twenty global biodiversity framework. अब हम आगे चलते हैं। फिर इसके बाद सी एम एस की एक इनिशिएटिव है जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल एशियन मैमल्स इनिशिएटिव। तो इस इनिशिएटिव के थ्रू जो सी एम एस है वो बेसिकली क्या कोशिश कर रहा है कि वो जो कि पंद्रह ऐसी माइग्रेटरी जो मैमल्स की स्पीसीज़ हैं जो सेंट्रल एशिया में रहती हैं, इनको हम इनके ही हैबिटेट में कंजर्व कर सकें। तो ये कब तक चलेगी? 2021 से 2026 तक। और इसकी पॉसिबल फंडिंग कहाँ से आएगी? IUCN से, है ना। IUCN की जो हमारी save our species Central Asia initiative है, हो सकता है पॉसिबल फंडिंग वहाँ से आए इसकी। अब इंडिया से कौन कौन सी मेजर स्पीसीज एडेड हैं इसमें वो देख लेते हैं। तो ये आपको कश्मीर वाला एरिया पता होगा, है ना, ऐसे कश्मीर का ऊपर वाला हमारे एरिया है, तो आपको पता होगा ऐसा अक्साई चिन वाले एरिया चाइना कब्जा करके बैठा हुआ है इधर वाला, इसको हम क्या बोलते हैं? अक्साई चिन, है ना। ये हमारा ही एरिया है 1962 वॉर के बाद इन लोगों ने। तो यहाँ की जो स्पीसीज़ है वाइल्ड याक, वो एक एडेड है। फिर हिमालय के पूरे रेंज में एक स्नो लेपर्ड पाया जाता है, है ना, तो ये एडेड है। फिर एशियाटिक वाइल्ड ऐस है खुलन जिसे बोलते हैं रन ऑफ कच्छ में, तो ये एडेड है। फिर एशियाटिक चीता या चीता जो है कूनो नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश में, उसमें ये एडेड है। सो एशियाटिक चीता के बारे में इंफॉर्मेशन यही है कि ये बहुत ही कम है पॉपुलेशन में। जो अभी हमने कूनो नेशनल पार्क में मंगाए हैं अफ्रीका से, है ना, वो भी कौन से हैं? अफ्रीकन चीता है।
अभी करंटली एशियाटिक चीता कहाँ पे मिलते हैं? ईरान बस में। ईरान ईरान वो भी हमको दे नहीं रहा है। और इन दे क्यों नहीं रहा है? क्योंकि इनकी पॉपुलेशन बहुत कम है ईरान में भी। वो अगर यहाँ पे लाए, वो मर गए, अडॉप्ट नहीं कर पाए, तो पूरा जो एशियाटिक चीता की पॉपुलेशन है वही ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए जो इंडिया में इंट्रोड्यूस भी अभी हमने कराया है वो अफ्रीकन चीता है ना, तो ये भी एडेड है इसमें, इस लिस्ट में। फिर साइगा एंटीलोप है, बैक्टीरियन कैमल है, not found in India, not found in India. फिर माउंटेन शीप है, ट्रांस हिमालय। तो मतलब अलग अलग स्पीसीज इस तरीके से आप देख सकते हैं। इन जनरल ये सारी इंडिया में एग्जिस्ट करती है। फिर इसके बाद है हमारा international union for conservation of nature, जिसको हम बोलते हैं IUCN। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, अभी हम देखेंगे इसको। तो ये क्या है बेसिकली एक इंटरनेशनल एनजीओ है, है ना। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है कि एनजीओ है जो किस फील्ड में काम करती है, nature conservation, sustainable use of natural resources पे। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। तो आपके मन में थॉट आएगा कि IUCN इतनी फेमस क्यों है या फिर इतनी न्यूज़ में क्यों रहती है। इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न है क्योंकि ये पब्लिश करती है IUCN red list. इसका नाम आपने पॉसिबली सुना ही सुना होगा कभी ना कभी कि एक रेड लिस्ट है जिसमें स्पीशीज़ का नाम होता है, इसी में अलग अलग क्लासिफिकेशन होती है। तो ये सबसे ज़्यादा फेमस इसी लिस्ट के लिए है अपनी। और क्योंकि जब जब कंजर्वेशन की बात होती है तो बार बार रेड लिस्ट में स्टेटस भी देखा जाता है बहुत एक्सपर्ट्स और गवर्नमेंट्स के द्वारा। तो इस रेड लिस्ट को और क्या क्या बोलते हैं? Red list, red data list और रेड बुक। तो ये तीन नाम से अलग अलग तरीके से जाना जाता है। सो बेसिकली ये रेड लिस्ट बनी कब थी? 1964 में। ये वर्ल्ड की मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेंट्री है किसकी? Global conservation status of biological species. तो बायोलॉजिकल स्पीसीज का कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, उसकी एक वर्ल्ड की सबसे कॉम्प्रिहेंसिव मतलब सबसे वाइडर एक इन्वेंट्री है। तो जो हम बोलते हैं IUCN red list of threatened species, तो थ्रेटन स्पीसीज को भी और तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वनरेबल, है ना। तो अब देख लेते हैं एक बार। फिर जो बुक है इसमें पिंक पेज जो होते हैं वो क्या डिनोट करते हैं? क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज को। जो ग्रीन पेजेस होते हैं वो किसको डिनोट करते हैं? वो ऐसी स्पीसीज को डिनोट करते हैं जो पहले तो एंडेंजर्ड थी बट अब रिकवर्ड हो गई हैं उस पॉइंट तक जहां वो अब नो लॉन्गर थ्रेट में जाएंगी, मतलब उनको दोबारा खतरा नहीं है। लेकिन हर साल क्या हो रहा है, जो हमारे पिंक पेज पेजेस हैं इनकी संख्या बढ़ती जा रही है एज कंपेयर टू रेड ये दीज ग्रीन पेजेस। तो इसका मतलब सिंपली क्या है कि जो हमारी नई नई स्पीसीज़ हैं वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में आती जा रही हैं। तो क्राइटेरिया क्या होता है किसी भी स्पीसीज़ को क्रिटिकली एंडेंजर्ड उसमें डालने का? तो अब ये वाली इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है, बार बार आएगा, बार बार लिखा रहेगा किसी स्पीसीज़ के आगे क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको नहीं याद है तो आपको बहुत कंफ्यूजिंग लगेगा और कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो इसलिए क्लासिफिकेशन आप ज़रूर याद रखिए। तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड का पहला क्राइटेरिया पहला क्या है कि उस स्पीसीज़ का लास्ट दस साल में नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन ख़त्म हो गया हो, है ना। अगर कोई स्पीसीज़ है उसकी लास्ट टेन ईयर्स में 90 परसेंट पॉपुलेशन से ज़्यादा ख़त्म हो चुकी है स्पीसीज नंबर्स, तो ये पहला क्राइटेरिया मेट हो गया। सेकंड क्राइटेरिया क्या है कि इनका जो पॉपुलेशन है वो 50 मैच्योर इंडिविजुअल से भी कम हो गया है, है ना, मतलब अब लगभग 50 के अराउंड या फिर उससे कम नंबर्स में बचे हैं ये। लेकिन यहाँ पे देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं जिनकी पॉपुलेशन 50 से भी ज़्यादा है, फिर भी उनको ऐड किया गया है लिस्ट में। तो ये वाला क्राइटेरिया बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं होता। तो हमारी ये दो दो मेजर जो हमारी कंडीशन है यही दोनों है, पहली वाली है ना, पहली दोनों। इसके बाद ये जो है ये बाकी छोटी छोटी कंडीशंस हैं, ये लगती भी हैं नहीं भी लगती हैं कुछ केसेस में, तो इट डिफर्स। तो मेजर आपको ये पहली दूसरी याद ही रखनी है हर केस में। तीसरी कंडीशन नहीं भी याद रहेगी तो चल जाएगा, इस केस में आप अदर लिख सकते हैं, अदर और, और भी कई होती हैं, है ना, जो कि स्ट्रिक्टली अप्लाई नहीं होती। इन दोनों को ज़रूर देखा जाता है, पहली और दूसरी कंडीशंस को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक इन लोगों ने बहुत अच्छा ग्राफ बना दिया है PMF IAS वालों ने। तो पहली हमारी ऑल स्पीसीज़ है, है ना, पूरी स्पीसीज़ है, उसमें से दो क्राइटेरिया होंगे, या तो उन स्पीसीज़ को पढ़ा गया है, इवेलुएट किया गया है, है ना, या तो उनको इवेलुएट नहीं किया गया है। तो इवेलुएट नहीं किया गया है तो बात ही ख़त्म हो जाती है, उन स्पीसीज़ को तो अलग ही कर देंगे। अब जिनको इवेलुएट किया गया है उसमें भी दो कंडीशन होती हैं, एक तो उनके उन स्पीसीज़ के बारे में एडिक्वेट डाटा है कि हम कुछ इन्फॉर्मेशन उससे बना पाएँ या फिर कुछ एनालॉजी निकाल पाएँ। दूसरा कि डाटा डेफिशिएंट है वो। डाटा डेफिशिएंट से मतलब क्या है कि इतनी इन्फॉर्मेशन ही नहीं है, पढ़ा तो गया है बट इन्फॉर्मेशन इतनी नहीं है या इतना डाटा नहीं है कि उसके बारे में हम कुछ बता पाएँ। फिर इसके बाद जिस जिनके बारे में एडिक्वेट डाटा है उनको भी अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, जिसमें हमारी तीन थ्रेटेंड कैटेगरीज होती हैं, है ना। थ्रेटेंड कैटेगरीज में अभी हमने देखा कौन कौन सी आती हैं, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल। तो, तो एक एक करके सबका मतलब इनका देखते हैं। क्रिटिकली एंडेंजर्ड का मतलब है extremely high risk of extinction in the wild, है ना। फिर एंडेंजर्ड का मतलब ऑब्वियसली उससे लेस होगा, high risk of extinction in the wild. और फिर वल्नरेबल का मतलब क्या है, high risk of endangerment in the wild, ये है एंडेंजरमेंट, है ना, मतलब एंडेंजर हो सकती है, हाई रिस्क है उसका। एंडेंजर का खुद मतलब क्या है, हाई रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन, मतलब एक्सटिंक्ट हो सकती है। और क्रिटिकली एंडेंजर्ड हम जब किसी स्पीसीज़ को बोलते हैं तो एक्सट्रीमली हाई रिस्क होता है। इसको यहाँ पे थ्रेटेंड क्यों बोला गया है, यहाँ पे क्लासिफिकेशन क्यों बनाई गई है, क्योंकि यहाँ से पॉसिबल हो सकता है कि हम कंजर्वेशन करके पॉलिसीज़ के लेवल पे बचा सकें किसी भी स्पीसीज़ को या किसी भी नंबर को। लेकिन जैसे ही हम ये वाला पॉइंट क्रॉस करते हैं जहाँ पे species extinct in the wild हो गई हैं या फिर एक्सटिंक्ट हो गई हैं, इसका केस मैं बताता हूँ। जैसे हमारे पास है वाइट टाइगर, White tiger extinct in the wild है, मतलब वाइल्ड में कोई भी वाइट टाइगर एग्जिस्ट नहीं करता। अभी वर्ल्ड में जितने भी वाइट टाइगर हैं सारे कैप्टिविटी में एग्जिस्ट करते हैं, है ना। किसी जू में होंगे, किसी CONSERVATION रिजर्व में होंगे, कहीं पे दुबई वगैरह में जाएंगे वाइट टाइगर आपको पेट के तौर पे भी मिल जाते हैं, लेकिन सारे कहीं ना कहीं मॉनिटर्ड फैसिलिटीज़ में ही एग्जिस्ट करते हैं। अब इनको वापस वाइल्ड में ले जाने का टास्क इतना मुश्किल है, क्यों? क्योंकि इनमें वो हंटिंग की, वो छुपने की एबिलिटी ही ख़त्म हो चुकी है, है ना। तो बहुत हार्ड हो जाता है कोई स्पीसीज अगर इस कैटेगरी में पहुंच गई या ये लाइन क्रॉस कर गई तो उसका CONSERVATION करने में। तो इसीलिए एक क्लियर डिस्टिंक्शन है कि हमारी थ्रेटेंड, यहाँ पे थ्रेटेंड की बात होती है कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड है, तो फिर भी हम कोशिश कर सकते हैं कि वाइल्ड में है अभी भी ये स्पीसीज, तो थोड़ी हम इंटरवेंशन करके आइडियल ENVIRONMENT इनको दे दें ताकि ये अपने आप खुद पॉपुलेशन बढ़ा दें। लेकिन इनके साथ केस उल्टा हो जाता है, इनको आप इंटरवेंशन करके आपको पॉपुलेशन बढ़वानी है, फिर कोशिश करना है इनको दोबारा सिखाना है कि वाइल्ड में रहना कैसे है। वाइट टाइगर के केस में मुकुंदपुर टाइगर रिजर्व जैसे जो रीवा में है, मुकुंद, मुकुंदपुर वाइट टाइगर सफारी, वहाँ पे यही एफर्ट्स की जा रही हैं कि इनको वाइल्ड में रहना सिखाया जाए दोबारा, है ना। तो उनको छोटे से पहले एरिया में छोड़ेंगे, सपोज करिए एक किलोमीटर के एरिया में, और यहाँ पे एक दो गोट छोड़ देंगे कि देखते हैं मारता है कि नहीं, भूखा रखेंगे कि तुम हंट करके खाओ, अलग-अलग तरीके से इस तरीके से आगे बढ़ते हैं। फिर इनका एरिया बढ़ाया जाएगा, अभी बढ़ाया नहीं गया है बट प्रोसेस यही होती है, एक किलोमीटर से दो किलोमीटर कर देंगे रेडियस, फिर तीन कर देंगे, तो ऐसे एरिया बढ़ाते जाएंगे, फिर एक टाइम बाद वाइल्ड में छोड़ देंगे। तो ये पूरी प्रोसेस चल रही है अभी भी एमपी में, रीवा में। इसके साथ ही पैंडा का आपने सुना होगा, चाइना में इसकी कोशिश चल रही है CONSERVATION की। तो ये सारी ऐसी स्पीसीज हैं जो वाइल्ड से एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। और फिर इसके बाद क्या आता है, एक्सटिंक्ट, मतलब ख़त्म ही हो चुकी है स्पीसीज, अब तो कुछ हो ही नहीं सकता। इसके साथ दो और कैटेगरी है हमारी, नियर, नियर थ्रेटेंड, इसका मतलब क्या है, likely to become endangered in near future. तो ये लाइकली है तो इसमें कोई हाई रिस्क नहीं है। हाई रिस्क होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, वल्नरेबल, है ना। लेकिन अगर लाइकली टू बिकम है तो फिर उसको नियर थ्रेटेंड में बोलेंगे। लीस्ट कंसर्न में लोएस्ट रिस्क है, मतलब ये स्पीसीज सेफ है कह लीजिए। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सटिंक्ट हो गया, इनके, इनको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, extinct E X, extinct in the wild E W, critically endangered को क्या लिखते हैं हम, सी आर, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। फिर एंडेंजर्ड को ई एन, वल्नरेबल को वी यू। फिर सी डी डिनोट क्या करता है, CONSERVATION डिपेंडेंट, ऐसी स्पीसीज जो CONSERVATION डिपेंडेंट है वो, फिर नियर थ्रेटेंड या फिर लीस्ट कंसर्न, है ना। तो ये लो रिस्क में आ गई, ये थ्रेटेंड में आ गई और ये एक्सटिंक्शन में आ गई। तो इस तरीके से अलग-अलग क्लासिफिकेशन आपने देख लिया। अब हम आगे चलते हैं।
अब ये UPSC 2011-12 का क्वेश्चन है। The red data book published by IUCN contain list of, तो पहला ऑप्शन है endemic plant and animal species present in biodiversity hotspot, तो नहीं है ऑब्वियसली ये। थ्रेटेंड प्लांट और एनिमल स्पीसीज, यस इसकी लिस्ट होती है। Protected site for conservation of nature and natural resources in various countries, तो ये भी नहीं है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टू ओनली होगा सिंपली, तो इसका आंसर क्या है, टू ओनली। तो पहले बहुत ईजियर क्वेश्चन बनते थे एलिमिनेशन वाले या फिर सिंपली वाले, अभी भी होता है बहुत बार कि एकदम सिंपल ही UPSC क्वेश्चन पूछ लेता है, बहुत डिटेल में नहीं जाता। और environment के केस में तो खासकर ये बात है कि बुक से ज़्यादा बुक बुकिश नॉलेज नहीं आ रहा है इस समय। आपको यूट्यूब में environment की डॉक्यूमेंट्री देखते हैं ना, तो उससे क्वेश्चन हमेशा आएगा ही आएगा। आप यूट्यूब में अपने खाली टाइम में डॉक्यूमेंट्री देखा करिए, मेरा ऐसा ही एक्सपीरियंस रहा है कि हमेशा एक ना एक क्वेश्चन इन्हीं डॉक्यूमेंट्री से आ जाता है in general. Last year UPSC जो है 2023 में भी यही हुआ था, और ओरंगुटान पे जो क्वेश्चन आया था वो भी यूट्यूब की डॉक्यूमेंट्री पड़ी हुई है। फिर गुच्ची जो, अ, मशरूम है जो हिमालयन रीजन में मिलता है, उस पे, उसके ऊपर भी जो क्वेश्चन आया था उसकी डॉक्यूमेंट्री भी उस समय आई हुई थी पेपर के पहले। तो यूट्यूब में जितनी नेचर डॉक्यूमेंट्रीज आती हैं, खाली टाइम पे आप उसको देखोगे तो UPSC के एग्जाम में ज़रूर उससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, या फिर आपको बन जाएगा, बहुत हाईली चांस है। और इंडिया के केस में ही देखना है आपको कि इंडिया में कौन-कौन सी स्पीसीज़ है ज़्यादातर। पहले इंडिया वाली ख़त्म कर लीजिए डॉक्यूमेंट्रीज, फिर उसके बाद नेचर की वैसे भी जो बाहर वाली हैं उनको भी देख सकते हैं। अब हम आगे चलते हैं। फिर इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो है BIRDLIFE INTERNATIONAL। मैंने लास्ट के वीडियोस में दिखा बताया था कि जहाँ जहाँ इंटरनेशनल लिखा होता है किसी वर्ड के आगे किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास, वो बहुत लाइकली है कि एक एनजीओ होती है। और ये सेम केस यहाँ पे भी है कि BIRDLIFE INTERNATIONAL क्या है, BIRDLIFE INTERNATIONAL का काम क्या है या फिर एम क्या है या ऑब्जेक्टिव क्या है, to conserve birds, their habitat and global diverse biodiversity, working with people towards sustainability in use of natural resources. So basically bird से कंजर्व करती है ये खुद को, और उनके हैबिटेट, उनकी बायोडाइवर्सिटी, उनके अराउंड कैसे प्रोटेक्ट की जा सकती है उस फील्ड में ये काम करती है। जो IUCN में हमारी बर्ड्स का जो एडिशन होता है उसके लिए जो ऑफिशियल अथॉरिटी कौन सी है, BIRDLIFE INTERNATIONAL। मतलब यही सजेस्ट करती है कि इन बर्ड्स को ऐड कर दो, इन बर्ड्स को निकाल दो, इन बर्ड्स का स्टेटस टफ कर दो या लो कर दो, है ना। तो BirdLife International is the official red list authority for birds for IUCN। फिर BIRDLIFE INTERNATIONAL कुछ साइट्स को भी आइडेंटिफाई करती है जिसको हम बोलते हैं important bird and biodiversity areas, IBA। तो ये आप याद रख सकते हैं कि IBA is related to BirdLife International, right.
तो कौन से कौन सी ऐसे एरिया को या कौन सी ऐसी साइट को ये दर्जा मिलता है या फिर ये डिस्टिंक्शन मिलता है आईबीए वाला? ऐसी कोई साइट जहाँ पे सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ वन या फिर मोर थ्रेटेंड बर्ड स्पीसीज हो, ऐसा कोई एरिया है जहाँ पे एक या उससे ज़्यादा थ्रेटेंड बर्ड स्पीसीज रहती हैं, या फिर ऐसा कोई एरिया जहाँ पे large number of migratory birds आती हैं, तो उसको आईबीए का क्लासिफिकेशन आप दे सकते हैं। मतलब हम नहीं देंगे ऑब्वियसली, बट ये, ये काम तो BIRDLIFE INTERNATIONAL ही करेगा, बट ये क्राइटेरिया जो साइट्स का है आइडेंटिफाई करने का वो यही है। तो वर्ल्ड वाइड कितने हैं? तेरह हज़ार से ज़्यादा आईबीए हैं। इंडिया में कौन इनका पार्टनर है? Bombay natural history society, right. तो इनकी हेल्प से ही आइडेंटिफाई करते हैं इंडिया में साइट्स, और इंडिया में इन्होंने 554 आई बी एस आइडेंटिफाई कर रखे हैं। हालांकि एनजीओ है, इसका गवर्नमेंट में या कोई इम्प्लीकेशन नहीं होता। सिमिलरली IUCN है, उसका भी इम्प्लीकेशन नहीं होता, बट जब ये सारी लिस्ट इन लोग बनाते हैं या फिर कोई भी साइट्स को कोई इंपॉर्टेंस इंटरनेशनल लेवल पे देते हैं ये, तो गवर्नमेंट कॉशियस हो जाती हैं और गवर्नमेंट्स को भी बहुत बार ये लोग हेल्प करते हैं इन कंजर्वेशन और अदरवाइज। अब हम आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन देख सकते हैं, with reference to BirdLife International which of the following statement is are correct. तो पहला स्टेटमेंट है it is a global partnership of conservation of organisation, true. The concept of biodiversity hotspot originate from this organisation. तो क्या ये सही है? अभी हमने लेक्चर्स में पढ़ा था बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट कौन देता है, तो हमने देखा था ये कंजर्वेशन इंटरनेशनल करके ऑर्गेनाइजेशन थी, वो ये वाला डेजिग्नेशन देती थी, तो ये हमारी इन्फॉर्मेशन रॉन्ग है। फिर लिखा है it identify the sites known और refer to as important bird और बायोडाइवर्सिटी एरियाज। तो आई बी ए हमने देखा अभी जस्ट, तो ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या होगा? वन एंड थ्री ओनली। अब इसलिए मैं कहता हूँ कि कोई भी संस्था है वो करती क्या है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब ऐसे टर्म्स आ जाए जैसे आई बी ए आ गया तो ये किससे रिलेटेड है? BIRDLIFE INTERNATIONAL से रिलेटेड है। आपको आई बी ए करके लिख लेना है BIRDLIFE INTERNATIONAL, है ना। ऐसे कुछ कुछ फैक्ट्स आसपास लिख सकते हैं ऐसे करके, और इन्हीं बस को आप अगर याद रखोगे ना तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स के क्वेश्चन हो जाएंगे। उसी के साथ साथ मेंस में भी जब ऐसे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको याद रहेगी तो आप इजीली आंसर लिख पाएंगे। तो पार्ट टू यहीं तक था चैप्टर टेन का। होपफुली आपको अच्छा लगा हो। लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए उसके नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। Thank you.